शुक्र पर मिला phosphine gas, मिली जीवन की उम्मीद। शुक्र ग्रह पर जीवन की तलाश में जुटे वैज्ञानिकों को नई उम्मीद की किरण दिखी है। शुक्र ग्रह पर phosphine gas मिलने से जीवन की उम्मीद बढ़ गई है। हालांकि अभी काफी शोध किया जाना बाकी है। वैज्ञानिकों के मुताबिक शुक्र पर छियानवे प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद है, लेकिन phosphine का मिलना असाधारण है। आज के इस पॉडकास्ट में हम आपको बताएंगे कि शुक्र पर phosphine gas मिलने का क्या महत्व है और शुक्र पर जीवन मिलने की कितनी उम्मीद है। आप देख रहे हैं A B T podcast by A B T Gurukul और मेरा नाम है आरती ठाकुर। शुक्र ग्रह जहां जिंदगी को जला देने वाले तापमान आठ सौ डिग्री फ़ारेनहाइट की गर्मी रहती है, जहां जीवन खत्म कर देने वाली जहरीली गैसें वायुमंडल में हैं, जहां गर्म लावे की नदियां बहती हैं, उसी शुक्र ग्रह को लेकर वैज्ञानिकों ने जीवन की खुशखबरी दी है। सौर मंडल पर रिसर्च करने वाले वैज्ञानिकों की टीम की रिसर्च विज्ञान पर आधारित पत्रिका नेचर एस्ट्रोनॉमी में प्रकाशित हुई है। इस रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के हवाई और चिली में लगे दो दूरबीनों से शुक्र ग्रह के बादलों में phosphine gas की मौजूदगी का पता चला है। पृथ्वी पर phosphine gas तब बनती है जब बैक्टीरिया ऑक्सीजन की गैर मौजूदगी वाले वातावरण में उसे उत्सर्जित करते हैं। बैक्टीरिया जीवन का प्रमाण तो है, लेकिन वैज्ञानिक कहते हैं सिर्फ phosphine gas की मौजूदगी शुक्र ग्रह पर जीवन होने का सौ प्रतिशत प्रमाण नहीं है। शुक्र ग्रह पर मौजूद जानकारी के मुताबिक वहाँ छियानवे प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड है। शुक्र का तापमान चार सौ डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है, यानी उतना तापमान जितने पर ओवन में पिज्ज़ा पकता है।
ऐसे में अगर शुक्र पर जीवन होता भी है तो वह पचास किलोमीटर ऊपर मिलने की उम्मीद है। वैज्ञानिकों के सामने यह सबसे बड़ा सवाल है जिसका जवाब ढूंढने की कोशिश की जा रही है। भारत की स्पेस एजेंसी इसरो भी शुक्रयान एक भेजने की तैयारी कर रहा है ताकि वहां जीवन और वातावरण को लेकर महत्वपूर्ण जानकारियां जुटाई जा सके। तो यह था आज का पॉडकास्ट और आप देख रहे हैं A B T Gurukul. हमें शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।